So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली हैं, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे GAIL India Limited के साथ। GAIL India Limited में अगर देखें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन मॉर्निंग में गैप अप पे ओपन हुआ था, उसके बाद शेयर में दो रुपये तक की गिरावट रही, फिर अगेन शेयर जो है दो रुपये पचपन पैसे रिकवरी कर गया, फिर उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट इसमें रही। बट एट the end stock ने one eighty one point ninety rupees के अराउंड तक की क्लोजिंग दी है। रिटर्न्स की बात करें तो एक रुपये साठ पैसे के अराउंड शेयर में अच्छे रिटर्न देखने को हमें मिल जाते हैं। लास्ट फाइव डेज़ की भी अगर हम बात करें, लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक पाँच रुपये अस्सी पैसे के अराउंड तक के रिटर्न देता हुआ नजर आया। 3.29% के बिहाफ पर अगर आप देखते हो तो स्टॉक में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिल जाते हैं। वही अगर देखें स्टॉक में वन मंथ में गिरावट भी रही, बट यहाँ पर अगर देखें गिरावट काफ़ी बड़ी थी, पाँच तारीख से तेरह तारीख तक पच्चीस रुपये गिरावट, उसके बाद तेरह रुपये भी रिकवरी भी कर गया। यहाँ पर अगर देखें GAIL India Limited में अच्छी न्यूज़ आई थी दो दिन पहले की मैं बात कर रहा हूँ। GAIL India Limited है बिल्कुल प्लान कर रहा है वो इसका पहला फर्स्ट ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को अप्रैल मंथ में, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हमें नज़र आती है। और अप्रैल अगर देखें जल्द आने वाला है, मार्च ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है गाइस। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें तो काफ़ी बड़ी पॉजिटिव चीज़ हमें नज़र आती है। गेल बिल्कुल प्लान कर रहा है इसका फर्स्ट ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को, तो यहाँ पर स्टार्ट होगा। और इंडिया का यहाँ पर अगर देखें इंडियन गवर्नमेंट ग्रीन एनर्जी पे काफ़ी फोकस कर रही है। और वही अगर देखें यहाँ पर क्लियरली आप देख सकते हो the unit is expected produce about four point three metric tons of hydrogen per day यहाँ पर ये प्रोड्यूस करेगा। और प्योरिटी जो रहेंगी इसकी बाय वॉल्यूम के साथ 99.999% के अराउंड तक की रहेंगी। And would use renewable power, India aims to reach 5 million tons of annual green hydrogen production capacity 2030। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है। तो यहाँ पर अगर देखें काफ़ी बड़े लेवल पर ये काम कर रहा है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो GAIL India Limited इसे कमिश्नरेट करेगा। The ten mega megawatt proton exchange membrane electrolyser electrolysers for the green hydrogen producing unit Vijaipur complex जो मध्य प्रदेश में है, तो बिल्कुल यहाँ पर एक कनाडा से इम्पोर्टेड होने वाला है। तो ये चीज़ भी हमें देखने को मिलती है। तो काफ़ी बड़े लेवल पे ये काम कर रहे हैं और बिल्कुल इसका बेनिफिट स्टॉक के ऊपर हमें देखने को भी मिल रहा है। आगे बढ़ते अब बारी आती है गेल इंडिया यहाँ पर BHEL की। तो BHEL की भी अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में मॉर्निंग में काफ़ी अच्छा गैप अप हुआ था, ठीक है। और स्टॉक ने अगर देखें 247.50 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग दी।
गैप अप हुआ स्टॉक, गैप अप होने के बाद एक गिरावट इसमें आनी स्टार्ट होगी, प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं। फिर उसके बाद अगेन एक ग्रोथ रही, फिर अगेन गिरावट, तो ऐसी चीज़ है। बट पिछले पाँच दिनों के रिटर्न आप देखो, पंद्रह रुपये पैंतीस पैसे बढ़ा, एक महीने में उन्नीस रुपये और छः महीने में एक सौ सोलह रुपये। तो काफ़ी कंसिस्टेंसी के साथ रिटर्न ही दे रहा है। रिटर्न मिलेंगे ही क्योंकि बड़ी डील हुई है एक बड़ी कंपनी के साथ, अडानी पावर के साथ। अडानी पावर के साथ यहाँ पर चार हज़ार करोड़ का ऑर्डर इसे मिला है। B H E L shares climb over four percent on receiving four thousand crore order from Adani Power. Shares of state owned P S U B H E L rose four percent, बिल्कुल बढ़ा। चार हज़ार करोड़ का एक प्रोजेक्ट मिला। We have received an order from Adani Power for setting up two x eight hundred megawatt Raigarh phase two thermal power plant at Raigarh Chhattisgarh. तो छत्तीसगढ़ में two x eight hundred megawatt का एक प्रोजेक्ट है जो काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है और काफ़ी बड़े लेवल पे इसके ऊपर काम किया जाएगा। तो ये काफ़ी पॉजिटिव चीज़ हमें नज़र आती है। रायगढ़ छत्तीसगढ़ में प्रोजेक्ट मिला है तो बिल्कुल इसके बाद तो स्टॉक बढ़ना स्टार्ट हुआ और आगे और बड़ी बढ़त हमें देखने को मिलेगी। ये ऑर्डर लगभग अगर देखें 1600 मेगावाट का है टोटल अगर बात करें तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें बी एच ई एल ऑलरेडी काफ़ी अच्छे रिटर्न दे रहा है और एक्सपेक्टेड है कि आगे भी ऐसे ही रिटर्न मिलेगा। और स्टॉक में अगर देखोगे तो काफ़ी अच्छी बाइंग हो रही है स्टॉक में ओवरऑल हाई वॉल्यूम के साथ ख़रीदारी यहाँ पर चल रही है, काफ़ी अच्छे लेवल पे स्टॉक को ख़रीदा जा रहा है। यहाँ पर आप वॉल्यूम भी देख सकते हो, लगभग तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें कल देखने को मिला और परसों भी चार करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा था। तो इसके बाद तो स्टॉक में और अच्छी ग्रोथ एक्सपेक्ट आप कर सकते हो। पीएफसी की अगर हम बात करें तो पीएफसी में भी लास्ट ट्रेडिंग सीजन काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिले। पीएफसी में मॉर्निंग में ही काफ़ी अच्छा जंप रहा, 392 के अराउंड तक का हाई लगा, फिर डाउन साइड की ओर गया, फिर एक नया हाई क्रिएट किया। वही अगर देखें सात रुपये पाँच पैसे के अराउंड तक यहाँ पर कंपनी ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। पिछले पाँच दिनों में चौदह रुपये बढ़ा, एक महीने में गिरावट नजर आती है, बट स्टॉक में एक अच्छी न्यूज़ क्या आ रही है, एक न्यूज़ आ रही है पीएफसी ड्रॉप डमशेल। तो पीएफसी ने डमशेल ड्रॉप कर दिया। तो यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा प्रोजेक्ट है कालेश्वरम मेगा प्रोजेक्ट जिसे कहा जाता है, और इसके ऊपर काम किया जा रहा था और इसे फाइनेंस किया था पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने यानी पीएफसी ने। और वही अगर देखें इनकी जो इंस्टॉलमेंट है, लगभग तीन इंस्टॉलमेंट्स इनकी बाकी हैं, तो एक बड़ी चीज़ है। और यहाँ पर पीएफसी की ओर से ये चीज़ क्लियर कर दी गई है गवर्नमेंट की ओर से कि यहाँ पर अगर जो ड्यू है, जो इंस्टॉलमेंट्स है वो क्लियर नहीं करती है तो ये इसे एनपीए घोषित कर देंगे। तो एक बड़ी चीज़ है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट ये घोषित कर देंगे, तो ये बड़ी चीज़ आ रही है। तो यहाँ पर पीएफसी की ओर से भी दबाव डाला जा रहा है, हालांकि कई बड़े प्रोजेक्ट्स को ये ऑलरेडी फाइनेंस कर चुका है और आगे भी ये कर देगा। तो यहाँ पर अगर देखोगे तो पीएफसी की ओर से डिविडेंड भी दिया गया था, डिविडेंड के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं।
अब बारी आती है इन स्टॉक्स के कुछ लेवल्स हैं जो हम एक बार देख लेते हैं क्या लेवल्स हैं। तो पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर BHEL को हम देखेंगे तो BHEL में अच्छे रिटर्न्स मिले हैं सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के ब्रेकआउट के बाद, और यहाँ पर कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ भी रहा है। और साथ ही अगर देखें तो एक ट्रेड लाइन के ऊपर आप फोकस रखना, जब तक ये इस ट्रेड लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक पॉजिटिव रहो, ब्रेक करता है तो डाउन साइड की ओर आ सकता है। और अभी अगर देखें तो शेयर काफ़ी अच्छे रिटर्न्स ऑलरेडी दे रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सीजन अगर देखें तो बिल्कुल अच्छे पैटर्न बना कर गया है, यानी इस ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में अपसाइड का और एक मोमेंटम पॉसिबल है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखो। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न ये शेयर बना रहा है, ठीक है। तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना रहा है कह सकते हैं, और ब्रेकआउट अगर मिलता है अपसाइड की ओर तो शेयर में अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं, काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। अब बारी आती है नेक्स्ट स्टॉक की, GAIL India Limited को भी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम देखेंगे तो GAIL India Limited की अगर हम बात कर ले, काफ़ी अच्छे रिटर्न कंपनी की ओर से दिए जा रहे हैं, स्टॉक की ओर से दिए जा रहे हैं। और साथ ही अगर देखें काफ़ी अच्छा सपोर्ट शो कर रहा है ये स्टॉक इस पर्टिकुलर रेंज पे आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे सपोर्ट है। यहाँ पर सपोर्ट लेके जंप आया, यहाँ पर सपोर्ट लेके जंप आया, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लेके जंप आ सकता है। और साथ ही ऊपर से भी अगर हम देखें तो ऊपर से भी एक ट्रेड लाइन, जैसे ये वाली ट्रेड लाइन जो है काफ़ी हद तक आईएमपी ट्रेड लाइन है ये। और बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न कह सकते हैं इसे भी। और डाउन साइड की ओर से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, काफ़ी अच्छा सपोर्ट यहाँ पर हमें डाउन साइड की ओर से देखने को मिल जाता है। ऊपर से अगर देखें तो स्टॉक में एक रेजिस्टेंस भी फेस कर रहा है, यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, तो ये अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद अगर आप देखते हो तो शेयर में अगर अपसाइड की ओर ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ पर अगर देखें एक डब्ल्यू पैटर्न भी बन रहा है, ठीक है। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो एक अच्छी रैली स्टॉक में एक्सपेक्टेड है, अच्छे रिटर्न्स जो है इस पर्टिकुलर शेयर में आ सकते हैं, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हो। और साथ ही अगर देखिए ये वाली जो रेंज है, रेंज भी इंपॉर्टेंट रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें रेंज में काफ़ी हद तक कंसोलिडेशन किया, गैप अप हुआ, फिर उसके बाद यहाँ पर थोड़ा ही साइडवेज रहा, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो ऐसी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ये ले चुका है, तो इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। और सपोर्ट के बाद एक्सपेक्टेड है कि एक अपसाइड का एक तगड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब बारी आती है PFC को भी हम डिस्कस करेंगे किसी और वीडियो में। अब बारी आती है एक बोनस शेयर की, सनराइज एफिशिएंट मार्केटिंग लिमिटेड, छियानवे रुपये का स्टॉक है, बोनस देने वाला है शेयर है। बोनस कितना दिया जा रहा है तो वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो वन एस टू टू का बोनस दिया जाएगा। तो वन एस टू टू का बोनस यानी दो शेयर के ऊपर एक बोनस का शेयर मिलेगा। तीन अप्रैल 2024 के पहले अगर आपने बाय किया तो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हम डिस्कस कर चुके हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में इन शेयर्स को लेकर। तो I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी के अपडेट आपको मिलने वाली, जाकर चेकआउट करो। Thank.